बनाए टमाटर की ऐसी लाजवाब रेसिपी जिसे खाकर मज़ा ही आ जाए और जिसका स्वाद कभी ना भूल पाए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएँगे टमाटर की ऐसी रेसिपी जिसे अगर आप एक बार बना के खा लोगे तो सारी सब्ज़ी चटनियों को भूल जाओगे और उंगलियाँ चाटते रह जाओगे। तो चलिए बनाते हैं आज टमाटर से कुछ नया। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं आठ टमाटर लिए हैं मैंने इस तरह से मीडियम साइज़ के और इनको आपने पहले अच्छे से धो लेना है। धोकर कपड़े से साफ़ कर लेना है, तभी आपने लेना है टमाटर। टमाटर होने चाहिए आपके इस तरह से लाल लाल और इनके जो ऊपर के ये डंठल हैं ये निकाल दें और इनको आपने कैसे काटना है, ऊपर का ये हिस्सा चाकू से काट दें और फिर इसके दो दो पीस इस तरह से कर लें। तो चलिए हमारे टमाटर तो कट चुके हैं। अब क्या करेंगे दोस्तों, लेते हैं एक पैन। पैन में डालेंगे यहाँ पर दो चम्मच सरसों का ऑयल। ऑयल के गर्म होने पर दोस्तों आपने यहाँ पर लेनी है 12 से 15 लहसुन की कलियाँ। इस तरह से छीलकर अगर आपकी ज़्यादा बड़ी कलियाँ हो तो कम ले सकते हैं और इससे छोटी हो तो और भी ज़्यादा ले सकते हैं। इनको लेना है आपने और इनको फ्राई करना है। डाल देना है गरम तेल में और इनको फ्राई करेंगे। फ्राई करके दोस्तों आपने इन लहसुन की कलियों को निकाल लेना है। अब इसी तेल में हम डाल रहे हैं, ये हैं सात से आठ लाल मिर्ची सूखी हुई है, वो ले लेंगे यहाँ पर। चाहे तो आप काट कर डाल दो इनको या फिर ऐसे ही साबुत डाल दो और इनको भी आपने फ्राई करना है। ये ध्यान से फ्राई करें दोस्तों आप। कई बार मिर्ची जो होती है वो तिड़क जाती है तो आँख ऊँख पे लग जाती है या कहीं बॉडी पे लग जाती है तो दर्द करती है। तो ध्यान से आपने इनको फ्राई करना है। इस तरह से गोल्डन होने तक आपने इनको फ्राई करना है, फिर आपने इनको भी निकाल लेना है। अब इसी तेल में ये हमारा बचा हुआ है, इसी तेल में दोस्तों आपने लगा लेनी है इस तरह से टमाटर जो हमने काट कर रखे थे उल्टी साइड करके ऐसे बीच में से। तो इस तरह से आपने इनको पकाना है दो मिनट। दो मिनट इनको फ्राई करेंगे और फ्राई करने के बाद दोस्तों एक साइड से फिर इनको पलट देंगे। दो मिनट और फ्राई करते हैं इनको इस तरह से पलट कर। अब देखिए टमाटर हमारे फ्राई हो चुके हैं, इनको आप निकाल लें एक प्लेट में। अब दोस्तों ये लिए हैं मैंने प्याज, इस तरह से मैंने बारीक बारीक काट लिए हैं। आप चाहे तो इनको ऐसे ही ले सकते हैं या थोड़ा सा इनको भी फ्राई कर सकते हैं। इसी तेल में बचे हुए जो थोड़ा बहुत तेल है इसी में आपने फ्राई कर लेना है इनको। बस जरा सा हल्का सा करेंगे तो इस तरह से प्याज भी हमारे थोड़े से ब्राउन हो चुके हैं। ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस एक मिनट के लिए करेंगे। अब दोस्तों अपने टमाटर को देख लेते हैं। देखिए टमाटर इस तरह से हो गए हैं। थोड़े से ठंडा होने के बाद ताकि इन पे हाथ लग जाए, इनके छिलके आपने उतार लेने हैं। तो छिलके हमारे उतर चुके हैं। देखिए इस तरह से हो गए हैं हमारे टमाटर। अब आपने इनको मैश करना है। या तो आप मिक्सी जार में डालकर इनको मैश कर लें या फिर दोस्तों आप इस तरह से मैशर की सहायता से इन्हें मैश कर सकते हैं। इसका स्वाद बहुत ही बढ़कर आएगा अगर आप इस तरह से करते हैं। अब लेना है आपने एक खलबत्ता और इसमें डाल लेना है आपने जो हमने फ्राई की थी लहसुन और मिर्ची। मिर्ची हमारी कड़क हो चुकी है, फ्राई करके ऐसी ही हो जाती है ये, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इसका इस तरह से। और इनको आपने कूटना है। आप ये काम मिक्सी जार में भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इस तरह से करते हैं ना तो ऐसे किया हुआ बहुत ही टेस्टी लगता है। अब आपने दोस्तों टेस्ट के अनुसार इसमें नमक डाल लेना है। जितनी हमारी ये रेसिपी बनेगी उस हिसाब से आप नमक डाल लीजिए। मैं डाल रही हूँ यहाँ पर एक चम्मच छोटे वाला नमक का और इसको इस तरह से कूट लेंगे। इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है, एकदम से बन जाएगी रेसिपी और ना ही कोई झंझट है और ज़्यादा सामान इसमें डालने की। बस फटाफट से दो चार इंग्रेडिएंट लें और ये बना दे फटाफट से रेसिपी। बहुत ही मज़ा आने वाला है आपको बनाने में भी, खाने में भी। कभी सब्जी ना बने आपके घर में तो इस तरह से टमाटर की आप रेसिपी बनाकर इसका एंजॉय कर सकते हैं। रोटी, पूरी, पराठा सब खा सकते हैं इसके साथ, यहाँ तक कि आप चावलों में भी इसको डालकर खा सकते हैं। तो इस तरह से ये कुट चुकी है हमारी मिर्ची और लहसुन। अब आपने इस लहसुन और मिर्ची को निकाल लेना है अलग बर्तन में। ये देखिए पूरा दरदरा कुट चुका है, ऐसा ही हमें चाहिए था मिर्ची और लहसुन का कुटा हुआ पेस्ट। इसीलिए हमने ये मिक्सी में नहीं बनाया था। मिक्सी में बनाते तो और ज़्यादा बारीक हो जाता, वो बारीक हमने नहीं करना था, बस ऐसे ही करना था। अब इसमें डाल लेते हैं प्याज जो हमने थोड़े से हल्के से फ्राई किए थे, वो डाल लेते हैं और इनको कर देते हैं अच्छे से मिक्स। मिक्स करने के बाद जो प्यूरी हमने टमाटर की बनाई है वो इसमें डाल लेते हैं। टमाटर हमारे पक चुके थे इसलिए हमें पकाने की जरूरत नहीं है। तो टमाटर को आप इस तरह से मिक्स कर लें। तो हो गई हमारी ये चटनी तैयार। इसे आप दोस्तों रोटी के साथ खा सकते हैं या पूरी पराठे के साथ खा सकते हैं। चावल में भी ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। एक बार बनाकर जरूर देखना और इसके मजे लेना। आप और सब्जियों को, चटनियों को भूल जाओगे जब आप इस तरह से टमाटर की ये रेसिपी बनाओगे। तो कैसी लगी दोस्तों आपको आज की हमारी रेसिपी? अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों ऐसी ही एक और रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बाय बाय।